और आइए सीधे रुख करते हैं। इस वक्त मेरे साथ मेरे सहयोगी पंकज झा मौजूद हैं, बिहार की जमीन से हमारे साथ सीधे जुड़ रहे हैं और जरा जानते और समझते हैं पंकज जी से कि तारीखों का ऐलान हो गया है बिहार में चुनाव के, अब तो टिकट और उम्मीदवारों के नाम सामने आने चाहिए ना। यहां तो अभी तक गठबंधन में कौन किसके साथ होगा, सीट बंटवारा कैसे होगा, यही साफ नहीं है पंकज।
बिल्कुल साफ है। देखिए कि 2015 जो पाँच साल पहले चुनाव हुआ था रोमाना, उसमें JDU और RJD एक साथ थे। इस बार बिल्कुल उलट है, NDA में बीजेपी है और JDU है, उधर कांग्रेस और RJD है मेन। और अभी तय नहीं हो पाया है चिराग पासवान की वजह से, यानी लोक जनशक्ति पार्टी को कितनी सीटें मिलेंगी। जीतन राम मांझी की कल Nitish Kumar से मुलाकात हुई थी। एक तो पहले है कि कौन पार्टी कितनी सीटों पर लड़ेगी, बड़े भाई के रोल में JDU रहेगी ये तय है, कह दिया गया है कि Nitish Kumar कैप्टन। उसके बाद सीटों का एक्सचेंज भी होना है, क्योंकि 2015 में अलग थे, जिस सीट पे बीजेपी भी लड़ी थी वहां पर JDU भी लड़ी थी, अब वहां कौन लड़ेगा, सीटों के एक्सचेंज को लेकर के हालात बिगड़े हुए हैं। चिराग पासवान को कैसे समझाया जाए, वो NDA में बने रहेंगे, इस तरह के संकेत मिल रहे हैं। इधर जो यूपीए है उसमें भी यही हालत है कि एक तरफ तो उपेंद्र कुशवाहा अलग निकलने की राह पर हैं, उसके बाद जो दूसरी पार्टी है मुकेश सहनी की सन ऑफ मल्लाह, उसे कितनी सीटें मिलेगी, लेफ्ट पार्टियों को कितनी सीटें मिलेंगी, कांग्रेस और RJD के बीच में बहुत ये है। तो चूंकि चुनाव का ऐलान हो चुका है, इसके बावजूद सीटों की अदला बदली, सीटों की संख्या को लेकर दोनों खेमों में बड़ी माथापच्ची है।
बिल्कुल बहुत माथापच्ची है। और मैं ये समझना चाह रही हूं आपसे, आपने बिल्कुल सही कहा कि NDA के अंदर कम से कम बीजेपी और JDU में ये तय है कि Nitish Kumar जो हैं वही चेहरा होंगे, लेकिन नीतीश कप्तान ये तो महागठबंधन 2015 में भी था ना, पर तब वहां पर RJD और JDU के बीच जो सीट बंटवारा हुआ था उसमें सीटें 101 101 बराबरी की बटी थी दोनों दलों में। और यहां NDA के अंदर हम देखते आए हैं कि 2010 में JDU के पास बीजेपी के मुकाबले ज्यादा सीटें दी गई थी चुनाव लड़ने के लिए। तो इस बार के फॉर्मूले में नीतीश कप्तान तो हैं, लेकिन सीट बंटवारे पर क्या ज्यादा सीटों पर झुकेगी बीजेपी JDU के सामने?
देखिए, ये करीब करीब तय है कि इस बार JDU अधिक सीटों पर लड़ेगी, भले ही एक सीट अधिक लड़े वो बीजेपी से। लोकसभा चुनाव जब हुए थे, 40 लोकसभा की सीटें हैं बिहार में, 17-17 यानी 50-50 का फार्मूला चला था, बीजेपी 17, JDU 17, बाकी 6 सीटें जो हैं वो लोक जनशक्ति पार्टी चिराग पासवान की पार्टी को मिल गई थी। तो वहां ये कहा गया कि नहीं, हम ज़्यादा दे रहे हैं आपको, बराबरी बराबरी छोटा है। यहाँ विधानसभा में चूंकि अलग हालात हैं, Nitish Kumar चेहरा हैं, कैप्टन हैं, JDU ने अब घोषित तौर पर ये नहीं कहा, लेकिन आपस में समझदारी है कि वो बड़े भाई के रोल में रहेंगे, बीजेपी उससे एक सीट या दो सीट जो भी हो कम सीटों पर लड़ेगी।
जी।
कोशिश की जा रही है कि मांझी और चिराग पासवान को भी इसी में एडजस्ट कर लिया जाए NDA के फार्मूले में।
बिल्कुल, तो 2010 जब साथ में चुनाव लड़े बीजेपी और JDU, तब जो फासला था वो करीब 40 सीटों के आसपास का रहता था। लेकिन इस बार जिस तरीके से पंकज झा हमें बता रहे हैं कि ये मानकर चलिए कि बड़े भाई की भूमिका में JDU जरूर रहेगी, नीतीश कप्तान की भूमिका में जरूर रहेंगे, लेकिन फासला तो घटेगा। और इस बार JDU को 2010 10 जितनी ज्यादा सीटें बीजेपी की तरफ से नहीं दी जाने वाली हैं इस NDA के गठबंधन में। बहुत बहुत धन्यवाद पंकज झा।
ABP न्यूज़ आपको रखे आगे।